नमस्कार, विचार विमर्श कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अनुराग। देखिए, आज का जो समय है इसको बदलाव का समय कहा जाता है। बदलाव सिर्फ ऐसा नहीं कि लोगों की सोच में आ रहा है, लोगों के खान पान में आ रहा है, रहन सहन में आ रहा है। एक बहुत बड़ा बदलाव जो है वो जलवायु में आ रहा है। हम जलवायु परिवर्तन वगैरह पे चर्चा करते रहे हैं, उसमें भारतीय किसान किस तरीके से उस समस्या का सामना कर रहा है, कैसे निपटना है, ये सब बातें होती रही हैं। एक बहुत बड़ी जरूरत जो है वो शिक्षा के क्षेत्र में भी है। इसलिए आज का जो हमारा विषय है वो है बदलती परिस्थितियां और कृषि शिक्षा। ये जो बदलती परिस्थितियां हैं इसमें जलवायु परिवर्तन एक चीज हो गई, लेकिन और भी कई बदलाव आए हैं। एक बदलाव तो लोगों की सेहत में आना शुरू हो गया है। कहते हैं कि जीवन शैली बदल गई है, जीवन शैली बदली है, कामकाज करना जो है वो तो चल रहा है, लेकिन थोड़ी भागदौड़ बंद कर दी है, उसके कई दुष्प्रभाव भी हैं। खेती में जो बदलाव आए हैं वो सिर्फ जलवायु से ही नहीं जुड़े हैं, हमारे खेती के तरीके बदले हैं। इसमें बहुत बड़ी अगर भूमिका कहें वो शिक्षा की भी है। हमारे कृषि वैज्ञानिक जो पढ़ के आते हैं और फिर आगे जो किसानों तक जाता है, उसमें एक बदलाव की जरूरत क्या आन पड़ी है? क्या उसको आज अपनाने की जरूरत इसलिए भी है कि अब हम सतत विकास की बात करते हैं, एक ग्रीन रेवोल्यूशन से एवरग्रीन रेवोल्यूशन की ओर हमें जाना है, तो ये जो सदाबहार हरित क्रांति आएगी, क्या इसी कृषि शिक्षा पद्धति के जरिए आएगी, इसी पाठ्यक्रम के सहारे आएगी? इन्हीं सब विषयों पर आज चर्चा करेंगे। थोड़ा सा विषय को समझाती हुई ये फिल्म देखते हैं।
देश में इस समय तिहत्तर कृषि विश्वविद्यालय है और करीब 670 कृषि विज्ञान केंद्र हैं और 400 से भी अधिक कॉलेजों में कृषि विज्ञान की पढ़ाई कराई जाती है। असल में भारतीय ज्ञान को बहुत पिछड़ा मानते हुए और किसानों को कृषि विज्ञान विषय की जानकारी ना होने के कारण ही हमारे नीति निर्धारकों ने आधुनिक कृषि शिक्षा की नींव रखी। उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में आई हरित क्रांति का श्रेय इसी आधुनिक कृषि विज्ञान को दिया जाता है और आज की तथाकथित भरे खाद्य भंडार भी तभी की अपनाई कृषि शिक्षा की ही then है।
लेकिन किसानों की आत्महत्या, गिरती मिट्टी की उर्वरता, खत्म होते पारंपरिक बीज, घटती उपज, बढ़ता कीटों और रोगों का प्रकोप, खेती में घटता लाभ, खत्म होती जैव विविधता और नष्ट होता पर्यावरण आधुनिक कृषि शिक्षा पर ही सवाल उठाते हैं। आज पूरी दुनिया में रसायनों पर आधारित खेती का विरोध हो रहा है और प्राकृतिक या कहें जैविक खेती की मांग हो रही है। लेकिन पूरा मामला तो शिक्षा से जुड़ा है। जैसा पढ़ेंगे वैसा ही सिखाएँगे और वैसी ही खेती करेंगे। अब इन बदलती परिस्थितियों में चाहे जलवायु परिवर्तन हो या कंपनियों का बढ़ता दबाव और किसानों की घटती आमदनी, इन सभी के अनुसार अब कृषि शिक्षा पाठ्यक्रम में बदलाव का समय आ गया है और फिर से कृषि को प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूलों के स्तर पर पढ़ाने की ओर भी मुड़ना होगा। हम बहुत कुछ तो खो चुके हैं और अब खोया तो संकट में हम सभी होंगे।
तो देखा आपने कि किस तरीके से हमारी जो कृषि विश्वविद्यालय है, कृषि का जो पाठ्यक्रम है वो कैसे शुरू हुआ। अमेरिका का बहुत बड़ा उसमें योगदान रहा। उस समय ज़रूरत थी, हरित क्रांति की भी ज़रूरत थी। बहुत सी चीज़ें हमने उस समय पढ़ी और उसको पढ़ने के बाद बहुत बदलाव इस देश में आया। आज इसी विषय को थोड़ा और समझेंगे और अगर बदलाव लाना है तो किस तरीके का बदलाव लाना है ये भी जानने की कोशिश करेंगे। हमारे कुछ मेहमान हैं, उनसे आपका परिचय करा देते हैं। हमारे साथ हैं डॉक्टर नरेंद्र सिंह राठौर जी। नरेंद्र सिंह राठौर जी जो हैं उप महानिदेशक हैं भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद में, नई दिल्ली में, और आप शिक्षा जो है उसी के डीडीजी हैं। कृषि शिक्षा बहुत महत्वपूर्ण विषय है और आप तो उससे जुड़े हैं। आप आ, कुछ पाठ्यक्रम में जो बदलाव होते हैं वो भी आईसीआर जो है अब देखता है। आईसीआर सीधा इससे जुड़ा है और कई कृषि वैज्ञानिक और बहुत अच्छे काम जो है वो हुए हैं। अब जो परिस्थितियों में एक बदलाव है उसको लेके किस तरीके से कृषि शिक्षा में बदलाव की जरूरत आप भी महसूस कर रहे हैं, एक होनी चाहिए जो, उसके बारे में आपसे चर्चा करेंगे, आपके विचार जानेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका। हमारे साथ जयवीर सिंह सिरोही जी हैं। जयवीर जी जो हैं एमएससी एजी इन्होंने किया है, गाँव सहरा है बुलंदशहर में। और जयवीर जी आप प्रगतिशील किसान की श्रेणी में गिने जाते हैं, कई पुरस्कार आपको मिले हैं। आपने एमएससी एजी की, उससे बहुत कुछ सीखा, उससे अपनी कृषि में भी कुछ बदलाव किए, जो सब कुछ पढ़ा वैसा ना करके कुछ अलग भी किया। क्या आपने अलग किया और किस तरीके से ये जो शिक्षा है ये आपके काम आई, ये आपसे जानेंगे। बहुत बहुत स्वागत है। साथ में हमारे डॉक्टर एस के यादव जी हैं।
जी नमस्कार।
यादव जी जो हैं निदेशक हैं कृषि विद्यापीठ इग्नू में, और डॉक्टर साहब, आपका तो काम ही है कि जो पढ़ाई से छूट गए हैं उनको पढ़ाना और ऐसे विषय, कृषि के विषय को आप इग्नू के जरिए लोगों तक पहुंचा रहे हैं। और इसमें एक जोर ये भी है कि लोग उस कारोबार से भी जुड़े, थोड़ा कृषि कारोबार को भी समझें और कृषि क्या है ये जानें। इसके लिए बहुत सुंदर पाठ्यक्रम आपका तैयार हुआ है, उसमें जानेंगे। लेकिन मुख्य मैं जो जानना चाहूंगा कि कहां हम छूटे, भारतीय कृषि कहां छूटी, और अब जब पूरी दुनिया में जैविक और परंपरागत कृषि की बात हो रही है, उसमें पाठ्यक्रम में क्या बदलाव करने की जरूरत है। बहुत बहुत स्वागत है आपका। शुरुआत में डॉक्टर राठौर आपसे ही करूंगा, किस तरीके की तैयारी हम, तैयारी मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अभी तो वो बदलाव कृषि शिक्षा का जो पाठ्यक्रम है उसमें उतने बड़े तरीके से हमें नहीं दिखे हैं। आ, मैं इसलिए थोड़ा सा मैं भूमिका इसमें बता दूं, जैसे हमने जैविक खेती की बात करते हैं, हमने देखा तीन क्रेडिट का कोर्स है, दो क्रेडिट उसमें क्लासेस हैं, एक क्रेडिट उसका प्रैक्टिकल का है। तो क्या उससे ज्यादा कुछ जरूरत आ पड़ी है? क्योंकि किसान, किसान की जो स्थिति है, जो उसकी कमाई है, जितना जिस हालात से किसान गुजर रहा है, भले ही उत्पादन बढ़ा पर उस हिसाब से किसान की तरक्की नहीं हुई। तो पाठ्यक्रम में क्या आपको लगता है कुछ बड़े बदलाव की जरूरत आ गई है और कुछ करने की तैयारी है?
हाँ, ये आपने सही कहा कि जैसे कि बदलाव होने के बाद अगर हम अपने आप को बदलते हैं तो कुछ हद तक हम सरवाइव कर सकते हैं, जीवित रह सकते हैं।
जी।
अगर बदलाव होने के बाद भी हम अगर अपने आप को नहीं बदलते तो इसका मतलब है कि हम बिल्कुल शून्य की तरफ जा रहे हैं।
जी।
और अगर हम वर्तमान परिप्रेक्ष्य में खुद बदलाव करें, जैसे कि आपने कहा कृषि शिक्षा में, अब कृषि शिक्षा के लिए सबसे ज़्यादा आईसीआर हमारी कृषि, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ही इस कार्य को कर रहा है।
जी।
अगर वो बदलाव नहीं करते हैं तो समझ सकते हैं कि वर्तमान परिप्रेक्ष्य में क्या हालत रहेगी।
बिल्कुल। जी।
तो इसलिए ये कहते हैं कि अगर आपको, आप रेस्पॉन्सिबल हो, अगर आप वाकई में बदलाव कर रहे हो तो आप वाकई में लीडर बनोगे। और हमारी इच्छा ये है कि हमारी कृषि शिक्षा, भारतीय कृषि शिक्षा विश्व स्तर पर अब एक अपना स्थान ले और वो लीडर बने।
जी।
और इसी को ध्यान में रखते हुए हमने बदलाव के लिए कोशिश की है।
जी।
और ये एक हमारी आईसीआर के हमारे जो कृषि संकाय है, हमारा एग्रीकल्चर एजुकेशन डिवीजन है, इसका भी एक कार्य रहता है कि हम पाँच साल बाद हम ये देखते हैं कि हमारी कृषि जो शिक्षा थी वो किस हद तक रही और उसमें क्या बदलाव की ज़रूरत है।
जी। हम्म। जी।
अभी वर्तमान में ही हमने पिछले महीने ही हमने पूरा ये स्टडी करी, एक डीन्स कमेटी हमने बनाई।
Deans committee, fourth fourth deans committee, fifth थी, अच्छा।
अब this नहीं, ये fifth dean committee है, फिफ्थ डीन कमेटी है। तो हर पाँच छः साल बाद हम इस कार्य कार्य को करते हैं और वाकई में हम ये देखते हैं कि किस तरीके से हम नई शिक्षा नीति को लाए हैं जिससे कि हमारा अच्छा जो छात्र है, टैलेंटेड स्टूडेंट, वो भी हमारी तरफ आकर्षित हो और ये कृषि शिक्षा को वो आगे बढ़ावे।
जी जी। जी।
अब वर्तमान में भी अगर हम देखें और, और पिछले भी आंकड़े अगर हम देखें तो जैसा कि आपने कहा था वो सत्य है कि भारत में जो प्रथम जो हरित क्रांति आई उसका कहीं ना कहीं श्रेय हम कृषि शिक्षा को भी देंगे। वैसे उसमें हमारे किसानों का भी योगदान रहा है, कृषि शिक्षा पर आधारित जो हमारी रिसर्च थी, अनुसंधान थी, उसका भी रहा है, तो सभी का रहा।
जी। जी।
मगर कृषि शिक्षा अगर ना होती तो अनुसंधान भी आगे नहीं बढ़ते, और जब अनुसंधान आगे नहीं बढ़ते तो हमारे किसानों को भी उपयोगी जानकारी नहीं मिलती।
जी।
तो इसलिए देखा जाए तो उसी को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि आज वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जरूरी हो गया है कि हम द्वितीय हरित क्रांति की तरफ बढ़ें, और उसको ध्यान में रखते हुए हमने जो पहले हमारे ग्यारह, हमारे पास कृषि स्नातक में ग्यारह ऐसे विषय हैं जिनमें हम स्नातक की उपाधि देते हैं, और वो सबसे अच्छे महत्वपूर्ण तो कृषि है, दूसरा हमारा हॉर्टिकल्चर है, तीसरा हमारा फॉरेस्ट्री है, चौथा हमारा कृषि अभियांत्रिकी एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग है, होम साइंस है जिसको कि हमने बदल के अब कम्युनिटी साइंस किया है, समुदाय विज्ञान किया है।
जी। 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 जी।
इसी तरह से हमारे पास डेयरी टेक्नोलॉजी है, फूड टेक्नोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है, वेटनरी एंड एनिमल साइंसेज का है, हमारे फिशरी है, सेरिकल्चर है।
जी।
इस तरह से ये ग्यारह ऐसे डिवीज़न हैं जिनमें हम कृषि की स्नातक के स्तर की हम शिक्षा देते हैं। अब ये प्रश्न ये उठता है कि वर्तमान में विश्व स्तर पर, जैसे कि मैं एक आपको उदाहरण देता हूं कि कृषि अभियांत्रिकी का, कि कृषि अभियांत्रिकी का, का आप अगर वर्तमान परिप्रेक्ष्य में देखें कि विश्व स्तर पर क्या स्तर है और हम उसमें कैसे आगे बढ़ सकते हैं, इसको ध्यान में रखते हुए हमने पूरा डीन्स कमेटी में कार्य किया और आज इस महीने में हमने कंप्लीट ये कर ली है।
जी। डॉक्टर साहब, मैं थोड़ा सा इसलिए टोक रहा हूं, डीन्स कमेटी की रिपोर्ट आपकी साइट पे भी डली है, मैं उसको देख भी रहा था। उसमें जो कोर्सेज हैं, मैं जो हम एक प्रश्न यहां उठा रहे हैं डॉक्टर साहब, हमने उस समय, क्योंकि हमारे पास शिक्षा का कहा जाता है, उस समय कमिंस कमेटी की भी रिपोर्ट थी, 1955 में भी रही एक रिपोर्ट जो ये कहते हैं कि उतना हमारे पास था नहीं जितना हमें चाहिए था। यहां तक हमने पढ़ा कि उस समय का भारतीय ज्ञान और विज्ञान बहुत ही पिछड़ा हुआ था, तो आधुनिक विज्ञान से जोड़ने के लिए हमें अमेरिका के इन संस्थाओं की, कॉलेजेस की मदद लेनी पड़ी। पंतनगर को इलिनॉय से जोड़ा, ओहायो से पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी को जोड़ा। वो जो शिक्षा थी, हरित क्रांति के दुष्प्रभाव भी ये देश झेल रहा है, और हरित क्रांति उस समय की जरूरत थी, उसको हम बिल्कुल मना नहीं कर रहे, लेकिन उसके बाद जो एक गहन कृषि पद्धति शुरू हुई, उसके बाद जिस तरीके से हमने तीन ही पोषक तत्वों पर आधारित कर दिया कृषि को, हाइब्रिड जो हमारे बीज आए, उन बीजों ने जितना पानी लिया, आज हम खाद्यान्न तो हमारा बढ़ा, और कहीं ये बात भी नहीं है कि अगर उत्पादन अच्छा होता तो किसान की आमदनी ज्यादा बढ़ती है, वो भी नहीं है, क्योंकि मार्केट फोर्सेस हैं। अगर आपका गेहूं उत्पादन ज्यादा होगा तो आपको तो एमएसपी भी नहीं मिल पाता है। ये सब चीजें अब हमारे सामने 50-60 साल बाद आई। 69 में बीएचयू में प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन जी का ही भाषण है, जिन्होंने ये चीज बोली है कि ये हरित क्रांति बड़ा नुकसान कर सकती है, इसमें सोच समझने की जरूरत है, इसमें बदलाव लाने की जरूरत है। वही फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कहे जाते हैं।
मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमने भारतीय जो परंपराएँ थी, भारतीय बीज जिसको आज हम भले ही जीन बैंक में सुरक्षित रख रहे हैं, उस जर्म प्लाज्म की आज दुनिया में मांग है। उन किसानों के जो तरीके थे खेती को आज दुनिया में उसको बताया जा रहा है, हमारे पाठ्यक्रम में वो चीज नहीं दिख रही। क्या उस स्तर पे क्या आज भी हम अमेरिका की बताई हुई शिक्षा को लेकर चलेंगे या कुछ अपना भी हमने विकसित किया है?
नहीं, ऐसा नहीं है। जो शिक्षा में बदलाव किया जा रहा है, जैसे कि ये हमारा स्नातक स्तर की जो कृषि की शिक्षा है वो चार वर्ष की है, इसलिए हम बीएससी ऑनर्स की डिग्री देते हैं।
जी जी।
उसमें हमने प्रथम वर्ष में हमने ये कोशिश की है। अब जो कोर्स का जो आउटलाइन है वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि उसमें हमने ये ध्यान में रखा है कि हम क्या थे, हम कहाँ हैं और हम हमें कहाँ जाना है, ये तीनों चीज़ें रखी है।
जी।
और एक और बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें रखी है जो कि हमारी भारत सरकार भी इस पे ऊपर तत्पर है। उन्होंने भी ये कहा, भारत सरकार भी ये कहती है कि शिक्षा को आप एम्प्लॉयमेंट से, रोजगार के साथ जोड़ो।
जी।
उसको कैसे जोड़ोगे कि जब तक उद्यमिता नहीं आएगी। तो ये तीनों फैक्टर हमने काम में लिए हैं, एजुकेशन को भी और एंटरप्रेन्योरशिप को भी और एम्प्लॉयमेंट को भी, इन तीनों को भी समावेश करने की कोशिश की है।
जी।
तो प्रथम वर्ष में हमने क्या किया कि उसको बेसिक कोर्सेज दिए गए कि उसको उसको ये मालूम पड़े कि आखिर में कृषि है क्या, क्योंकि ग्यारहवीं और बारहवीं की क्लास के छात्र जो आता है वो साइंस के कोर्सेज पढ़ता है, उसको इतना एग्रीकल्चर का ज्ञान नहीं रहता।
हम्म।
तो उसको एक, एक तरह से ये दिया गया है और प्रथम वर्ष में ये रखा गया है कि हम कहाँ थे, यानी कि हमारी जो नेचुरल फार्मिंग है, नेचुरल फार्मिंग का अगर हम देखें वो ऑर्गेनिक फार्मिंग का एक कंपोनेंट है, उसको आप जुटला नहीं सकते कि अब आप, आप जैसे कह रहे थे कि तीन क्रेडिट का ही एक कोर्स रखा है ऑर्गेनिक फार्मिंग में, मगर ऑर्गेनिक फार्मिंग के बहुत सारे कंपोनेंट है।
जी। जी।
पहला कंपोनेंट हमारा यही है कि साहब हम किस तरह से नेचुरल फार्मिंग की बात करें।
हम्म। जी।
उसके बाद हमारा ये है कि हमारे पास जितना भी वेस्ट निकल रहा है, जितना भी हमारे पास मल मूत्र और ये जैसे कृषि के अवशेष मिल रहे हैं, उसको भी हम किस तरह से खाद उपयोगी करें, जिसमें हम बायो फर्टिलाइजर्स का नाम आता है उसको उपयोग में लें, बायोगैस भी आती है, वो सारा का सारा ऑर्गेनिक फार्मिंग में आता है।
हम्म।
ऑर्गेनिक फार्मिंग में ये भी आता है कि किस तरह से हम हमारे जो एग्रीकल्चर इनपुट काम में ले रहे हैं उनको प्रिसाइजली यूज करें, वो कहलाता है हमारा प्रिसीजन एग्रीकल्चर।
जी।
तो प्रिसीजनल एग्रीकल्चर भी हमारा ऑर्गेनिक फार्मिंग का कंपोनेंट है। इसी तरह से हमें सारे नेचुरल रिसोर्सेज भी कंजर्व करने हैं, जैसा कि आप अभी बता रहे थे कि कई चीज़ों में हमारे रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा काम में लिए हैं, लिए गए हैं, तो हमारे कंजर्वेशन एग्रीकल्चर भी आता है। तो ऑर्गेनिक फार्मिंग का एक तीन संग, तीन क्रेडिट आवर्स का जो कोर्स रखा, मगर उसके अलावा हमने कंजर्वेशन एग्रीकल्चर का, प्रिसीजन एग्रीकल्चर का, इसी तरह से हमारे नेचुरल फार्मिंग का, इनका भी कोर्सेज हमने रखे हैं।
जी।
हमारा ये इच्छा है कि जैसे छात्र बारहवीं क्लास के बाद हमारे पास आता है बीएससी फर्स्ट ईयर में, तो उसको सबसे पहले एक्सपोज किया जाए कि क्या सिद्धांत है एग्रीकल्चर के, जनरल एग्रीकल्चर के कोर्सेज है, उसमें दिया जाए, और ताकि उसका इंटरेस्ट बने।
जी। जनरल एग्रीकल्चर वगैरह कोर्स पढ़ाए जाते हैं। जी।
क्योंकि सबसे पहले क्या होता है कि आपको जमाना है, आपको आकर्षित करना है, फिर उनको जमाना है, और उसके बाद उसकी ज्ञान वर्धित करनी है, और उसके बाद उसको तैयार करना और फिर उसको मार्केट में लॉन्च करना। यही हमने चारों चीजें स्टेप बाय स्टेप रखी है।
जी, आपसे एक छोटा सा ये जानना चाहूँगा, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया और कृषि पाठ्यक्रम में प्लांट पैथोलॉजी सारी चीजें आपकी हैं, आप जानते ही हैं। कहाँ छूट गई किसान से कृषि की जो पढ़ाई थी? और ये मैं उच्च स्तर की पढ़ाई कर रहा हूँ, डॉक्टर साहब ने भी जो बात की बारहवीं के बाद के बच्चों की की है। क्या आपको ये जरूरत महसूस होती है कि ये ए, कम जैसे दसवीं आठवीं इनसे जोड़ा जा सके?
देखिए, पहली बात तो कृषि शिक्षा हमारे देश की बहुत ही मजबूत रही है।
जी।
अगर पुराने ज़माने में भी देखा जाए, जितने भी हमारे पास पौराणिक लेख उपलेख उपलब्ध हैं, उनमें कृषि शिक्षा का पूर्ण रूप से भंडार निहित है।
जी। जी।
ठीक है, उसको हमने माना ही नहीं, हमें कहीं ना कहीं हम छूट गए उससे, कहीं ना कहीं उसको छोड़ दिया गया।
पर उसको तो हमने माना ही नहीं। जी।
पहली बात, अगर आप देखेंगे कृषि शिक्षा जो है हमारे देश के कई राज्यों में कक्षा आठ से भी पढ़ाई जाती रही है, कक्षा दस में पढ़ाई जाती रही है, कक्षा बारह में पढ़ाई जाती है।
जी।
और उसके सबसे बड़े उदाहरण हम आपके सामने बैठे हुए हैं।
जी।
हमने खुद उसी पद्धति से शिक्षा अपनी ग्रहण की।
आठवीं से आपने कृषि की शिक्षा दी और आज आप पीएचडी हैं, निदेशक हैं यहाँ पर।
जी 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 जी। तो हमारा कहने का मतलब यह है कि जैसे सर बता रहे हैं राठौर साहब की हम काफ़ी बदलाव कर रहे हैं, बदलाव होना जरूरी है, काफ़ी अच्छे पाठ्यक्रम से ले आ रहे हैं जैसा इन्होंने बताया। क्लास बारह के बाद जो एजुकेशन होता है, अगर देखेंगे जितने भी कोर्सेज बनाए जाते हैं उसमें बहुत सी खामियां रह जाती हैं। कारण उसका यह है कि हमने कृषि से भारतीय कृषि को समझा ही नहीं या समझा उसको भूल गए।
जी।
भारत में कृषि के साथ पशुओं का बहुत बड़ा योगदान रहा है।
जी।
बीएससी एजी एंड एएच की डिग्री दी जाती थी, आज वो बीएससी एजी क्यों कर दी गई है?
एच, बिल्कुल। एनिमल हस्बेंड्री, पशुपालन अब उसका भाग ही नहीं है।
हाँ, एनिमल हस्बेंड्री उसका क्यों भाग नहीं है?
जी जी।
हमने बीएससी एजी एंड एएच की डिग्री ली है, हमें पता था कि कितना ज़्यादा पशुओं से संबंधित उसमें क्रेडिट आवर्स दिए जाते थे, कितने कोर्सेज पढ़ाए जाते थे।
बिल्कुल।
और कृषि का मतलब जो शिक्षा उसकी है, वो शिक्षा एक, हम कई बार बोलते हैं कि आप पढ़ाई जो है वो ज्ञान का आधार है, शिक्षा ज्ञान का आधार है, लेकिन कृषि शिक्षा जो जीवन का आधार है, तो उसको उस पर्सपेक्टिव में देखना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। यादव जी, आपके पास मैं आता हूं, अभी एक छोटा सा ब्रेक लेना है।
जी।
देखिए, यहां जो हम चर्चा कर रहे हैं बदलती परिस्थितियां और कृषि शिक्षा, इसमें एक तो बहुत दुनिया का बहुत ही बड़ा अगर कहें, हमारे पास एक पूरा सिस्टम है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का, जहां पर बहुत ही टेक्निकल कोर्स भी पढ़ाए जा रहे हैं। लेकिन यहाँ डॉक्टर यादव ने भी एक बात कही कि आठवीं का बच्चा भी कृषि पढ़ता था, समझता था। यहां हम एक तो है कि हमने साइंटिस्ट तैयार कर दिए, एक प्रकृति से प्रेम करने वाला किसान तैयार करने की बात है। किसान उसमें कहां छूट रहा है, कहीं हो सकता ना छूट रहा हो, हमें जो लग रहा है वो कितना सही है गलत है, इस पे अभी और चर्चा करेंगे। अभी वक्त एक ब्रेक का है, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
लोक रंग हर शनिवार शाम चार बजकर तीस मिनट पर DD Kisan पर।
नमस्कार, ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। हम चर्चा करते हैं बदलती परिस्थितियां और कृषि शिक्षा। यहां पर एक बात जो बार बार निकल के आ रही है कि 1960 में पहला कृषि विश्वविद्यालय जो है Pantnagar university, Govind Ballabh Pant university of agriculture and technology जो है वो खुली थी, और उसमें जैसे डॉक्टर साहब ने बताया आज तो 11 कोर्सेज हो गए हैं कृषि के क्षेत्र में, वेटनरी साइंस में करीब 16, 17 या 18 के करीब पढ़ाए जाते हैं। ये पाठ्यक्रम तो बड़ा है, हम जो स्नातक तैयार कर रहे हैं उसमें से कितने खेत में जाके काम करने को तैयार हैं? किसान की जो समस्या है और किसान द्वारा जो समाधान ढूंढे गए हैं उनको हम कितना अपनी शिक्षा से जोड़ रहे हैं, ये तो समझेंगे। डॉक्टर यादव से हम बात कर रहे थे ब्रेक में जाने से पहले। डॉक्टर साहब, आप बता रहे थे कि स्कूल में आठवीं तक पढ़ाया जाता था, अब तो ऐसा दिखता नहीं, कम से कम मैं शहरों में तो लगभग संभव ही नहीं है कि कोई साथ में प्लॉट हो जिसमें कोई खेती करे।
जी। जी, संभव नहीं है। जी।
तो आठवीं में जब आप पढ़ते थे तो खेती के तरीके भी सिखाए जाते थे, खेत में काम भी कराया जाता था।
जी देखिए, उसमें दो स्ट्रीम होता था, एक होम साइंस जो हमारी महिलाओं बच्चों के लिए होता था और पुरुषों के लिए कंपलसरी था एग्रीकल्चर पढ़ना।
अच्छा, लड़कियों के लिए। जी।
और हर उस कॉलेज के साथ एक छोटी सी ज़मीन का टुकड़ा होता था जिसमें हमको सिखाया जाता था। मैंने जो किया है, मैं आपको अपना अनुभव बताता हूँ। मुझे बताया गया आलू की बुआई कैसे करते हैं, उसमें कैसे उसकी और प्रक्रियाएं करते हैं, मेड़ी चढ़ाने की, सिंचाई की, फिर ये मेड़ी जो बनाते हैं उसको कितनी दूरी पे बनाते हैं, क्यों बनाते हैं, इतनी शिक्षा दी गई थी।
जी। अच्छा।
जी। और पशुओं के बारे में बताया जाता था कि आप एक जानवर जो ज़्यादा दूध देने वाला है उसकी क्या करेक्टर होगा, एक कम दूध देने वाले की क्या करेक्टर है।
जी।
तो इतना एक जी जी, और ये इंटरेक्टिव मोड में होता था।
अच्छा, ये ये सब का ज्ञान तभी हो जाता था। हम्म।
इसमें एक घर की अनुभव को अपने गुरुजनों के साथ मिलजुल करके ये डिस्कशन होते थे।
अच्छा, इसको तो पूरा स्कूल के स्तर पे तो अब ये बातें होती नहीं। हमारे जयवीर जी हैं। जयवीर जी, आपने एमएससी एजी की है और एग्रोनॉमी में आपने किया है, सस्य विज्ञान जो है, और बहुत अच्छी बात है कि आपने ये सब पढ़ाई की। उसके बाद आपने खेती शुरू की। खेती आपने शायद पढ़ाई करते करते ही शुरू कर दी थी। तो एक तो पढ़ाई से क्या फायदा हुआ आपको, क्योंकि हम ये नकार नहीं रहे कि पढ़ाई फायदा नहीं देती। डॉक्टर यादव हमारे सामने हैं, इसी सिस्टम से पूरा पढ़ के निकले और इतने जागरूक हैं, चीजों को समझते भी हैं, किसान से जुड़े रहे हैं, आप खुद किसान हैं। इसने आपको क्या फायदा दिया और क्या बदलाव आपने अपनी खेती में किए?
जो हमारे पाठ्यक्रम में सर ये सघन खेती के बारे में ज़्यादा जोर दिया गया है और उसी पे हमने खेती शुरू करी, ज़्यादा फसल खेत में उगाना।
जी। जी।
तो सर उससे ये हुआ कि हमारी भूमि के जो मुख्य पोषक तत्व थे उनका ह्रास हो गया और सर कहीं ना कहीं अभी इसकी बदलाव की ज़रूरत है।
जी।
जो हमने जो किसान करते हैं ज़्यादातर तीन ही तत्व दे पाते हैं वो, उनमें भी मुख्य रूप से नाइट्रोजन। नाइट्रोजन से क्या होता है कि फसल की अनियमित वृद्धि हो जाती है, वो गिर जाती है, कीट भी ज़्यादा लगते हैं और ये लागत कहीं ना कहीं ज़्यादा आ रही है।
बिल्कुल, और कीट भी ज्यादा आकर्षित होते हैं।
उत्पादन तो बढ़ा है लेकिन लागत भी ज़्यादा आती है सर।
हम्म।
तो ये किसानों को अब जैसे गाँव में से पलायन हो रहा है सर, अगर उत्पादन बढ़ रहा है तो पलायन क्यों हो रहा, तो इसके बारे में सोचना पड़ेगा।
जी।
पाठ्यक्रम में ऑर्गेनिक खेती को जोड़ना पड़ेगा और जो स्वास्थ्य पे फर्क पड़ता है रासायनिक खादों का अधिक प्रयोग, सब किसान ज़्यादातर इसमें पढ़े लिखे नहीं हैं, तो कुछ तो किसान संतुलित मात्रा में लगाते हैं सर, और कुछ किसान इससे लालच में या अधिक उत्पादन के उसमें ज़्यादा लगा देते हैं, तो उससे भूमि बीमार है हमारी।
जी।
तो उसको पाठ्यक्रम में ऑर्गेनिक भी जोड़ना पड़ेगा सर।
जयवीर जी, आप जोड़ना पड़ेगा। जैसे आपने अभी गन्ने की जो खेती की और आपके गन्ने के लिए आपको इतना ऊंचा मजबूत गन्ना तैयार करने के लिए आपको पुरस्कार भी मिला, उसमें आपने जो पाठ्यक्रम में क्योंकि दूरी पढ़ाई जाती है, सघन की बात हो रही है, उसी पे ज्यादातर आधारित है, बाकी विषय भी पढ़ाए जाते हैं, लेकिन पास पास लगा के ज्यादा उत्पादन आपको लेना है, ज्यादा लेना है, ज्यादा पोषक तत्व खींचेंगे, ज्यादा पोषक तत्व खींचेंगे तो उतने डालने भी पड़ेंगे, बैंक की तरह है ना मिट्टी।
सर हाँ जी, हाँ जी
तो आपने उसमें क्या बदलाव कर लिया? गन्ना कितनी दूरी का आपने क्या हिसाब रखा, क्या पढ़ाया गया था और क्या आपने किया और उससे कितना उत्पादन में फर्क आया?
सर, जब हमने ये देखा कि लागत बढ़ रही है और उत्पादन तो बढ़ा लेकिन लागत भी बढ़ रही है, तो हमने ये सोचा सर कि रासायनिक खादों की जगह अगर हम अपने गन्ने को सहफसली रूप में उगाएं ज़्यादा, उसके बीच में दलहनी फसल लें, अगर हम इसका दूरी छः फुट या आठ फुट लाइन की रखते हैं तो इस प्रकार गन्ना 35 से 40 परसेंट भाग में पैदा होता है।
जी। अच्छा। जी।
तो 35-40 परसेंट में पैदा होगा तो 35-40 परसेंट उस पर लागत आएगी और लागत आएगी, लेकिन 35-40 परसेंट लागत आएगी, उत्पादन 80 परसेंट होगा, दुगना होगा, क्योंकि उसमें दूरी बढ़ गई, उसे प्रकाश ज़्यादा मिलेगा।
तो दूरी पड़ने से उत्पादन वो तो कम लगाए आपने फिर गन्ने
गन्ने कम लगाए लेकिन उनका वेट और उनकी हाइट ज़्यादा होती है, संख्या गन्ने की ज़्यादा होगी क्योंकि उसके जगह मिल जाएगी।
ज्यादा होती है।
पोषक तत्व तो ज़्यादा चाहिए इसको गन्ने को, लंबी अवधि की फसल है, अगर हम इसको पास पास बोएंगे तो इससे नुकसान होगा।
अच्छा, तो पहले मेरे ख्याल से दो फीट का फासला जो है वो पढ़ाया जाता
पहले हमारे यहाँ पे जो पश्चिम उत्तर प्रदेश जहाँ से मैं आता हूँ, दो फुट पे ही गन्ना पैदा होता है, तो उसके पचास से साठ क्विंटल जो ज़्यादा अच्छे किसान है वो लेते हैं पैदा।
हम्म। एक बीघा में।
हाँ, और इससे हमने सोलह सौ अड़तालीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर, जो एक बीघा में एक सौ तीन क्विंटल पैदा किया है।
103। और इस बार ही आपको और ज्यादा की उम्मीद?
हाँ, और इस हाँ इस बार इससे ज़्यादा उम्मीद है जी।
हम्म। अब बताइए, साठ सत्तर क्विंटल और सीधे सौ सवा सौ की रेंज में आना।
और जैसे राठौर जैसे राठौर सर बता रहे थे कि वो जो स्नातक हैं बी एस सी जी, उनको ग्यारह वो सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं। तो हमारी सोच ये है कि जी अगर जैसे हमारी देश की 60 परसेंट जनसंख्या खेती पर निर्भर है, तो जो और भी साइड बच्चे पढ़ रहे हैं तो उनको एक सब्जेक्ट कृषि का भी पढ़ाया जाए, ताकि हम वो उनको लगे जो हमारे 60 परसेंट जनसंख्या है वो किस तरह निर्भर है, क्या है इससे, तो खेती से, हाँ, तो उनको भी एक कोर्स पढ़ाया जाए जी।
जी। जी। करते क्या है ये? आप जो आज के मौसम में बच्चे आम खा रहे हैं, वो आम आता कहाँ से है, ये पता होना चाहिए। हमारे साथ एक प्रगतिशील किसान है, आपसे उनकी मुलाकात हम कराते रहे हैं, भारत भूषण त्यागी जी। त्यागी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हेलो,
नमस्कार नमस्कार।
नमस्ते त्यागी जी। त्यागी जी, यहाँ जो हम चर्चा कर रहे हैं, ये जो एक तो परिस्थितियां जो हैं बहुत बदल गई हैं हरित क्रांति से अब तक, और उसमें जो शिक्षा है, कृषि शिक्षा, बीएससी एजी, एमएससी एजी, पीएचडी जो चल रही है, जो कृषि का पाठ्यक्रम है, उसमें एक बदलाव जो है उसकी एक उम्मीद करी जा रही है कि बदलाव होना चाहिए।
जी जी ठीक बात। जी हाँ बिल्कुल। जी
आप इस विषय में क्या सोचते हैं और आपका अनुभव, क्योंकि आप भी जो हैं अपना पढ़े लिखे ही किसान हैं और अच्छी तरह कृषि को भी समझते हैं, प्रकृति को भी समझते हैं, कहां गड़बड़ी रह गई इस शिक्षा पद्धति में?
जी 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 देखिए, दो बात है। <clears throat> जो शिक्षा है एक बुनियादी बात है।
जी।
शिक्षा की बुनियादी बात में महत्वपूर्ण मुद्दा यह है कि शिक्षा रोज रोजगार परक हो, नौकरी की मानसिकता से परावलंबन पैदा होता है।
जी
एक तो ये बात। दूसरी बात यह है कि जो सारा अनुसंधान और जो शोध हुआ है वो प्रकृति के साथ संघर्ष को लेकर हुआ है, अधिक उत्पादन कैसे करना है।
जी।
लेकिन शिक्षा में प्रकृति के साथ पूरकता पूर्वक जीना है, प्रकृति में एक सुंदर व्यवस्था है, प्राकृतिक एक दर्शन है, इसको समझने की ताकत अभी शिक्षा पद्धति में नहीं आई। इसलिए प्राथमिक स्तर से ही यदि हम बच्चों में छोटे स्तर पर ही प्रकृति के साथ व्यवस्था को, प्रकृति के साथ संबंध को यदि स्पष्ट करने की चेष्टा शिक्षा शिक्षा में की जाएगी तो एक बड़े मौलिक परिवर्तन की जरूरत देश को है। जी जी
एक चीज जो हम इस पे बात कर रहे थे, आपने कहा कि जो नई या आधुनिक कृषि शिक्षा दी जा रही है उसका प्रकृति से संघर्ष है, प्रकृति के साथ मिलके नहीं चल रही।
जी।
ये बात को थोड़ा आप स्पष्ट करिए, हमारे दर्शक भी इसको समझें और हमारे साथ उप महानिदेशक हैं कृषि शिक्षा, वो विषय जो आप बता रहे हैं, क्योंकि आमदनी से जुड़ी बातें भी हैं, पहले थोड़ा मैं चाहूंगा कि इसको अगर आप स्पष्ट कर सकें कि इससे हमारा तात्पर्य क्या है।
जी बिल्कुल। देखिए देखिए जी देखिए, बहुत बढ़िया बात है। जैसे प्रकृति में अनेक चीज पैदा होती हैं और हम एक चीज पैदा करना चाहते हैं। प्रकृति में घास फूस पैदा होते हैं, हम उनको मारने की कोशिश करते हैं। प्रकृति में कीड़े पैदा होते हैं, हम उनको मारने की कोशिश करते हैं। प्रकृति में मौसम से उत्पादन होता है, मौसम के अनुकूल, हम बेमौसम पैदा करने की सोचते हैं। प्रकृति में मात्रा और गुणवत्ता साथ साथ है, हम केवल मात्रात्मक विधि से जोर लगाते हैं। प्रकृति में उत्पादन विविधता में हम केवल विविधता को नष्ट करके एक मोनोक्रॉपिंग में और एक ही डिजाइन का उत्पादन लेना चाहते हैं। तो ये जो सारी चीजें हैं जो प्रकृति की व्यवस्था के विरोध में हम काम कर रहे हैं, इससे उसका सीधा सीधा असर जमीन पर, पर्यावरण पर और स्वास्थ्य पर पड़ता है और इकोनॉमिक्स पर भी पड़ता है।
त्यागी जी, एक तो आपके पीछे कुछ लोग बात कर रहे हैं, जरा उन्हें चुप करा देंगे तो अच्छा रहेगा। मैं एक चीज और आपसे जानना चाह रहा था कि इतने सारे देश में करीब बासठ कृषि विश्वविद्यालय बताए जाते हैं, आप किसानों के बीच में जाके जैविक खेती का प्रचार प्रसार भी करते हैं, उनसे जुड़े हैं, राष्ट्रीय ऑर्गेनिक जो जैविक खेती केंद्र है वो आपसे जुड़ा है, आपके खेत पे जो है लोगों को बुला के वहां पर ट्रेनिंग वगैरह देने का काम भी होता है।
जी। जी।
मैं एक चीज जानना चाह रहा था, क्या कृषि स्नातक ये जो बच्चे वहां से पढ़ के निकलते हैं, कोई यूनिवर्सिटी है, कोई ऐसा विश्वविद्यालय है जिसके बच्चे आपके पास आके आपसे इस खेती के बारे में जानते सीखते हों?
जी। देखिए, अभी तक तो पूरे देश से मैं देख रहा हूँ, कई यूनिवर्सिटियों से भी आ रहे हैं और मैं तो यहाँ तक सोच रहा हूँ कि जो आईआईटी के बच्चे हैं कुछ पीएचडी कर रहे हैं और मुझे बड़ी खुशी है कि इस समय एमएससी एजी, बीएससी एजी या एमबीए पढ़े हुए बच्चे भी या जो जगह जगह कृषि विश्वविद्यालय हैं उनके बच्चे हैं वो बराबर आ रहे हैं और मुझे खुशी भी है कि इस दिशा में अब कदम बढ़ा।
वो त्यागी जी पढ़ पढ़ के आ रहे हैं कि कोर्स के दौरान ही आपसे मिलने आते हैं? जैसे सेकंड ईयर के बच्चे, जैसे एक टूर वगैरह होता है तो कभी आपके खेत का भी टूर बना है?
नहीं, वो अपनी इच्छा से नहीं नहीं, अपने अब देखिए टूर भी बन रहे हैं और अपनी इच्छा से भी आ रहे हैं, अपनी इच्छा से भी आ रहे हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद त्यागी जी।
बदलाव तो आया है।
डॉक्टर साहब, अभी जो त्यागी जी से बात हुई, इसमें जो एक सबसे बड़ी बात है, त्यागी जी कई सालों से काम कर रहे हैं और इनके हमने देखा कि एक एकड़ से पांच लाख रुपए तक की कमाई, और अगर प्रसंस्करण कर लें, ये प्रसंस्करण के बगैर है, पशु चारा भी लगाते हैं, सब कुछ है, कई सारी फसलें हैं, प्रसंस्करण करके करीब नौ से ग्यारह लाख रुपए तक प्रति एकड़ कमाई, इतनी जबरदस्त कमाई। और यही आप जो है बीएससी एजी के बच्चों को यही करवा भी रहे हैं। इस तरीके के जो किसान हैं, जयवीर जी जैसे किसान हैं जिन्होंने जो पढ़ाया उससे अलग, जब डिस्टेंस ज्यादा कर लिया तो देखा धूप वगैरह लगती है, कीट भी कम लगेंगे, गन्ना मजबूत इतना है, ज्यादा बीमारियां उसे तंग नहीं करती हैं। ये जो शिक्षा है, जो एक पारंपरिक ज्ञान से भी आया, जो किसान की अपनी प्रैक्टिसेस हैं, इनकी अहमियत को हम अपनी शिक्षा में क्यों नहीं जोड़ते हैं?
नहीं, ये सब जोड़ रहे हैं, मगर जैसा कि त्यागी साहब ने बताया, इनकी बात सत्य है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग एक बहुत बड़ा एक अंग है हमारी कृषि का, उसको हम जुटा जुटा नहीं सकते, क्योंकि वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो करीब ये स्टेटिक्स का आंकड़ा है कि 132 किलो प्रति हेक्टर हम रासायनिक खाद काम में ले रहे हैं, जबकि हमने जब शुरुआत की थी 1947 में आज़ादी के तुरंत बाद, जब हमारा हम करीब आधा किलो ही एक हेक्टर में केमिकल फर्टिलाइजर काम में लेते थे, तो निश्चय निश्चय ही उस उस अनुपात में नहीं हुआ।
जी, और उस अनुपात में उत्पादन नहीं हो रहा है।
हम 50 मिलियन हेक्टर यानी कि 5 करोड़ टन से हम दो मिलियन टन या कि छब्बीस दशमलव करोड़ टन तक पहुँचे हैं।
जी।
तो वाकई में देखा जाए तो ये एक फील्ड है, मगर कृषि केवल एक फील्ड के पर आश्रित नहीं है।
जी।
कृषि के बहुत बड़े संकाय है।
जी।
कृषि को अगर हम केवल कृषि शिक्षा में ऑर्गेनिक फार्मिंग को ही ले लें तो हम हमारे हाँ वो नहीं, मेरा कहने का मतलब हमने ऑर्गेनिक फार्मिंग का कंपोनेंट लिया है।
हम्म। नहीं, वो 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 नहीं कह रहे हम बिल्कुल भी।
मैंने सबसे पहले ही बताया था, इवन हमने नेचुरल फार्मिंग का कंपोनेंट लिया है।
हम्म।
हमने कोशिश ये करी कि है कि जो एग्रीकल्चर डायनेमिक्स है उसमें इंक्लूड करने की कोशिश की है। हमने बायो फर्टिलाइजर्स का भी कंपोनेंट उसमें लिया है। हमने पूरा जितने भी वेस्ट अवेलेबल हैं उनको किस तरह से फर्टिलाइजर में काम में ले सकते हैं वो भी हमने लिया। तो हमारे कोर्स में सब चीज़ें हैं, मगर अब ये होता है कि छात्र क्या करता है कि छात्र उस
जी। डॉक्टर साहब, मैं इसलिए थोड़ा सा रोक रहा हूँ। आईसीआर के ही पैकेज एंड प्रैक्टिसेस में सारे कीटनाशी सबके नाम दिखते हैं, जैविक नहीं दिखता। आईसीआर के ही पैकेज एंड प्रैक्टिसेस में नहीं दिखता है, तो बच्चे आगे चल के उस चीज को कैसे फॉलो करेंगे?
नहीं, ऐसा नहीं है। आईसीआर के अभी आप देखें उन्नत भारत अभियान जो कि आईसीआर भी कर कर रहा है, भारत सरकार का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है, उसमें हमने दो ही चीज़ें ली है।
जी। जी।
पहला हमने ऑर्गेनिक फार्मिंग लिया है आपका जिसमें चर्चा चल रही है। दूसरा हमने केवल काउ बेस्ड इकोनॉमिक ली है। तो ऐसा नहीं कि आईसीआर नहीं कर रहा, आईसीआर का एक कंपोनेंट है, मगर आईसीआर केवल एक ही चीज को लेके बैठ जाए और सारी चीजें छोड़ दे तो वो
नहीं डॉक्टर साहब, वो हम ऑर्गेनिक वाली बात भी नहीं कर रहे। हम असल में पाठ्यक्रम में जब बात कर रहे हैं तो एक शिक्षा पद्धति हमारी नहीं थी। ये शिक्षा पद्धति हमने, हम बाहर से जो शिक्षा है उसके भी खिलाफ नहीं है, उसमें कुछ कंपोनेंट उनका होता, कुछ हमारा होता। यही बात हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आज बहुत सी बातें जो हमने तब सही मान के ले ली थी वो आज उतनी सही नहीं है, पता लग रहा है हमें उसका। हमारी पारंपरिक किस्मों में कुछ ऐसे जर्म प्लाज्म, उसमें ऐसे जीन्स हैं जो आज हमें बहुत काम के लग रहे हैं। तो ये जो चीजें हैं इन्हीं को हम थोड़ा समझना चाह रहे हैं, क्योंकि आज भी अगर हम मान लीजिए हमारे कार्यक्रम में कृषि वैज्ञानिक आते हैं, उसमें बहुत अच्छा जैविक के बारे में भी बताते हैं, किस तरीके से आपको बीज को उपचारित करना है, दूरी क्या रखनी है, और लेकिन नब्बे फीसदी अभी भी वहीं पर जो हम रासायनिक जिन चीजों से जुड़े हैं या सघन कृषि है उसी से जुड़े हैं। किसानों का अनुभव जो है, ये हरित क्रांति और ये उत्पादन बढ़ाना बहुत जरूरी था, लेकिन सदाबहार हरित क्रांति इसी के भरोसे नहीं हो सकती। उसमें पर्यावरण का मुद्दा बहुत अहम हो गया है। इसलिए जो एक फेरबदल की बात है, क्योंकि आज भी किताबें हमारे पास ज्यादातर वहीं की हैं, चाहे वेटनरी साइंस हो चाहे एग्रीकल्चर साइंस हो। हम, आप अगर किसी पशु चिकित्सा वाले से पूछेंगे कि फार्मा की कौन सी किताब पढ़ी तो वो बोलेगा डॉक्टर जोन्स, जोन्स की फार्मा पढ़ी। ये सब जो हैं ये बड़े मुद्दे हैं जिनको हम शायद उस तरीके से नहीं अभी समझ पा रहे।
नहीं, ऐसा नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि फिफ्थ डीन्स कमेटी इस साल हम जुलाई अगस्त में इसको पूरे भारत देश में हम इसको इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं।
जी
अब उसके साथ साथ अब हमारी हमारी इच्छा ये रहती है, अपेक्षा ये रहती है कि जितने भी वैज्ञानिक हैं जो काम कर रहे हैं वो हमारे सिलेबस को देखते हुए नए पाठ्य पुस्तक भी लिखें, और लिखते भी हैं, ऐसा नहीं लिखते भी हैं, मगर कई बार क्या होता है कि हमारे कुछ अध्यापक ये होते हैं कि उनकी जो ट्रेनिंग होती है वो पुरानी किताबों से ही रहती है, तो वो ज़्यादातर वही, जैसा कि आपने अभी एक उदाहरण दिया, तो ऐसा नहीं है कि हम, हम अपने, अपने आप को तैयार नहीं करते।
जी। जी, कई लोगों ने लिखा, बिल्कुल। वो बिल्कुल।
अब आप में मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्टूडेंट रेडी प्रोग्राम जो मैं कह रहा था उसमें पांच कंपोनेंट लिए हमने, और उसका एक कंपोनेंट है हमारा एक्सपीरियंशियल लर्निंग, हैंड्स ऑन ट्रेनिंग, यानी कि हाथ के द्वारा कार्य करेगा।
अच्छा। हम्म।
अब कोई कई जने उसको कहेंगे कि साहब ये तो आपने कह तो दिया मगर आपने इसकी तैयारी क्या की। मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि हमने हमारे यहाँ एक तो पूरे भारत देश में करीब तिहत्तर कृषि विश्वविद्यालय हैं हमारे पास, 73 स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी भी है, उसमें डीम्ड यूनिवर्सिटी भी है जैसे I R I, N D R I Karnal, इसी तरह से सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी है जिनमें एग्रीकल्चर फैकल्टी है।
जी जी। ji.
टोटल तिहत्तर हमारे पास कृषि विश्वविद्यालय है और करीब 400 के करीब कृषि महाविद्यालय हैं।
जी। हम्म।
अब हमने क्या किया कि हमने जैसे ही ये हमें मालूम था कि जुलाई 2016 में हमें इसको नया पाठ्यक्रम लाना है और हमें एक्सपीरियंशियल लर्निंग और हाथ के द्वारा करी हुई ये जिसको हैंड्स ऑन प्रैक्टिस कहते हैं उसके लिए हमें करना था।
नया नया आ जाए।
तो हमने पहले से ही, आप सबको बड़ा वो रहेगा कि भारत सरकार ने 416 जगह स्थानों पर पहले से ही ये एक्सपीरियंशियल लर्निंग के सेटअप बना दिए और वहाँ के हमारे वैज्ञानिक हैं जो प्रोफेसर हैं उनको भी हमने ट्रेन कर दिया।
अच्छा।
अब हमने ये कहा कि साहब ये जो एक साल के कार्यक्रम में दो या तीन महीने के लिए जब छात्र आएगा आप क्या ट्रेनिंग दें। और ये एक्सपीरियंशियल लर्निंग का जो है ना, इसका अभी आज की डेट में जो मैं आज बताऊंगा तो हो सकता है आप लोगों को इसका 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 मान आपको नहीं लगेगा कि आगे क्या होगा, मगर मैं ये कह सकता हूँ इसका जो वाकई में इम्पैक्ट आएगा ये तीन चार साल बाद आएगा जब ये छात्र बाहर निकलेंगे।
जी। नहीं नहीं सर, हम बिल्कुल मानेंगे क्योंकि क्रॉप रिसर्च सेंटर होता था। जी।
अब उसमें हमने ये किया कि छात्र क्या करेगा कि वहीं पे पढ़ेगा भी और वहां पे कमाएगा भी। तो ये एक नया कंपोनेंट किया हमने कि लर्निंग और साइमल्टेनियसली अर्निंग, तो पढ़ते पढ़ते वो कमावे भी।
अच्छा। जी। मैं एक छोटा सा डॉक्टर यादव, आपके समय फॉरेज क्रॉप्स वगैरह ये सब, आप धान वगैरह ये सब भी तो बेचते थे उस समय, एक कोर्स होता था सीआरसी का।
जी, वो उसको कहते थे पीसीपी, प्रैक्टिकल क्रॉप प्रोडक्शन होता था।
हाँ जी, पीसीपी।
देखिए सर जो बता रहे हैं बहुत अच्छा।
मैं मैं थोड़ा सा इसमें चर्चा करूंगा, अभी एक ब्रेक लेना है, उसके बाद मैं आपके पास आता हूं।
जी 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 जी।
देखिए, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, जैसे मैंने बताया कि दुनिया का बहुत बड़ा एक ऐसा परिषद है जो खेती किसानी और जो अनुसंधान है उसमें बहुत बड़ा काम कर रहा है। डॉक्टर राठौर ने जैसे बताया कि बच्चे सिर्फ पढ़ के ही ना निकलें, कुछ काम भी करें और उन कामों से जुड़े, उनके लिए एक रोजगार की व्यवस्था हो सके। बहुत सी योजनाएं हैं जिनसे जुड़ के वो कर सकते हैं। मुद्रा बैंक है, उसके जरिए भी वो अपनी बहुत से काम है वो कर सकते हैं। लेकिन शिक्षा को थोड़ा सा और समझने की अभी जरूरत है। हम किस शिक्षा की बात कर रहे हैं, एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
हम आ रहे हैं आपके गाँव। सामान्य ज्ञान के पूछेंगे सवाल।
इनमें से कौन सा तत्व पौधों के लिए लगभग गैर जरूरी है?
सोडियम।
देखें घूमते फिरते रविवार सुबह सात बजकर तीस मिनट पर।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हम चर्चा कर रहे हैं बदलती परिस्थितियां और कृषि शिक्षा। बहुत बड़ा बदलाव कृषि शिक्षा के क्षेत्र में हो भी रहा है। थोड़ा जो हम बात कहना चाह रहे हैं, और डॉक्टर यादव भी कह रहे थे, आपने डॉक्टर राठौड़ जी को भी सुना, जयवीर जी ने भी कहा कि बहुत सी चीजें हैं सही हैं, बहुत सी चीजों में बदलाव किया जा रहा है। हमारी जो पारंपरिक कृषि शिक्षा थी, जो आठवीं से स्कूलों में भी पढ़ाई जाती थी, उससे पहले भी कई जगह है, और एक जर्मनी के एक वेंचर कैपिटलिस्ट हैं, उनका एक इंटरव्यू छपा था, तो उन्होंने कहा कि छठी और दसवीं से जो है कृषि की पढ़ाई भारत के लिए जरूरी है। क्यों जरूरी है, क्या हमारी पढ़ाई थी, क्या चीजें छूट गई हैं, इसको थोड़ा सा समझाते हुए ये फिल्म देखते हैं।
देश में स्कूलों में कृषि शिक्षा दी जाती थी और ग्रामीण क्षेत्रों में टेन प्लस टू स्कूलों के साथ दो से तीन एकड़ जमीन का प्रावधान होना आवश्यक होता था। कुछ विद्यालयों में तो आठवीं कक्षा से ही खेती का विषय पढ़ाया जाता था। कृषि की आधुनिक शिक्षा पर सवाल इसलिए भी उठ रहा है क्योंकि पहले कृषि विज्ञान में डिग्री होती थी बीएससी एजी एंड एएच, जिसमें एएच का मतलब होता था एनिमल हस्बेंड्री यानी पशुपालन। अब नए पाठ्यक्रम में एएच हटा दिया गया है, पर क्या पशुओं के बगैर खेती संभव है? कुछ कदम तो तुरंत उठाने की आवश्यकता है, वो है प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूलों में कृषि शिक्षा शुरू की जाए। लेकिन इसके साथ ही ये भी जरूरी है कि किसानों के अनुभव, पारंपरिक ज्ञान, पारंपरिक बीजों आदि को भी पाठ्यक्रम में आधुनिक विज्ञान के सार्थक पहलुओं के साथ शामिल किया जाए। सरकार ने कई पहल की है। कृषि विज्ञान का नया पाठ्यक्रम तैयार किया गया है। परंपरागत कृषि विकास योजना की शुरुआत की गई है। बच्चों को स्कूली स्तर पर कृषि शिक्षा देना और स्नातक स्नातकोत्तर स्तर पर कृषि पाठ्यक्रम में बदलाव की आवश्यकता है। और अंधाधुंध पश्चिमी देशों में हो रहे विज्ञान को ही आधार बना लेने की सोच से बचना होगा। कृषि विज्ञान शिक्षा बेहद आवश्यक है और आवश्यकता पूरी कृषि शिक्षा प्रणाली को गांव, किसान की नजर से देखने और तैयार करके ग्रामीण विकास और देश के विकास के लिए सार्थक बनाने की है। और हाँ, देसी ज्ञान की भले ही हम अनदेखी कर दें, लेकिन विदेशों में से खास तौर से पश्चिमी देशों में अपनाया जा रहा है। इसलिए अपने पारंपरिक कृषि ज्ञान की सार्थकता को समझते हुए नए पाठ्यक्रम तैयार किए जाने जरूरी हैं।
तो देखिए, आपने ये देखा कि किस तरीके से हमारी जो कृषि की एक पद्धति थी, कृषि का एक पूरा तरीका था, जो प्रकृति से जुड़ा तरीका था, वो कहीं छूट गया। डॉक्टर यादव, इस विषय को बहुत कुछ हमने आपसे समझा और आप बहुत अच्छी तरह इस चीज को जानते हैं। आज की खेती में क्या बदलाव हो गए हैं तब से अब तक?
जी।
गहन कृषि पद्धति वगैरह हो गया, लेकिन कैसे शिक्षा में एक बदलाव जो है उसके लिए क्या-क्या करने की जरूरत है, क्योंकि हम सिर्फ स्नातक तैयार करें और वो उसको किस तरीके से इस्तेमाल करता है।
ज़रूर। जी।
जयवीर जी ने किया उसका उपयोग, फिर उससे कुछ अलग इन्हें करना पड़ा। पढ़ के आए थे तो गांव में खिंचाई होती थी कि आप पढ़ के आए हो, नया क्या कर रहे हो, तो उन्हों-, उन्हें कुछ नया करना पड़ा।
जी जी।
तो पढ़ाई आपका सोचने का दायरा बढ़ाती है, जो इनके साथ भी हुआ। ये जो पढ़ाई है, हमारी जो पारंपरिक शिक्षा थी कृषि की, वो जो छूट गई, जो प्रकृति से जुड़ के थी, उसको दोबारा सिस्टम में कैसे लाया जाए, और खासतौर से ऐसे माहौल में जब बीज कंपनियां भी हावी हैं, जब उपकरण बनाने वाली कंपनियां भी हावी हैं, दुनिया भर के समझौते हम पे हावी हैं, कैसे किया जाएगा?
जी। जी देखिए डॉक्टर राठौर कई ऐसे बदलाव बता रहे हैं जो बहुत ही अच्छी दिशा में प्रतीत होते हैं कि वो आगे जाएंगे और काफ़ी अच्छा सिस्टम से चलेगा।
जी,
मसला यहाँ इस चीज़ का है कि कृषि शिक्षा जो है उसको एक शिक्षा और रोजगार से जोड़ करके देखना देखना होगा, जैसा डॉक्टर साहब कह रहे हैं किसान आमदनी से।
किसान की आमदनी से जोड़ के देखना।
कृषि शिक्षा में जितने भी जो भी बदलाव हुए हैं या जो हमने सो कॉल्ड हाईटेक नॉलेज अपने पास ले आए वो बहुत अच्छे हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन हमारी जो परंपरागत ज्ञान थे उसको क्यों छोड़ा गया और उसको क्यों न लाया जाए दोबारा, उसमें रिसर्च किए जाए, उसको अगर अच्छा है तो उसको माना जाए।
जी। जी,
मैं आपको उदाहरण बताता हूँ, कई ऐसे विषयों में, कई ऐसे पुस्तकों में लिखा है कि तेरह सौ इकतालीस से लेकर तेरह सौ इक्यावन तक दस साल इस देश में बारिश नहीं हुआ है।
अच्छा, और तब भी हम सर्वाइव किए।
फिर भी फसलें, फिर भी सरवाइव किए हैं, फिर भी फसलें उगी हैं, फिर भी किसान सरवाइव किए हैं, लोग सरवाइव किए हैं। तो वो अब वही जीन्स को हम फिर खोजते हैं कि कोई साल्ट टॉलरेंट जीन्स हो, कोई जो है वो ड्रॉट रेजिस्टेंट जीन्स हो, उन्हीं जीन्स का जो ऑलरेडी हमारे पास उपलब्ध है हमारी इंडिजिनस वैरायटीज में।
हम्म, ड्रॉट टॉलरेंट हो। जी।
तो जो शिक्षा है वो शिक्षा को प्रकृति से जोड़ करके, जैसा भरत भूषण जी ने बताया, और शिक्षा का जो एक कृषि शिक्षा को अपने देश की परिस्थिति को समझते हुए इसको जितने कम स्तर से शुरू किया जा सके, जैसे छठवीं से आप बता रहे हैं जर्मन ने रिकमेंडेशन दी है।
जी, हम्म, जी।
हमारे पास ऐसे रिपोर्ट्स हैं जो 1944 में एक सार्जेंट रिपोर्ट है, उन्होंने कहा कि सीनियर सेकेंडरी स्तर पर कृषि शिक्षा को अनिवार्य करना चाहिए।
जी, 1944 में, आजादी से पहले ही कोई
1944 में राधा कृष्णन कमेटी 1948 और उनचास में जो भारत के स्वतंत्र होने के बाद पहली कमेटी बनी थी, उन्होंने कहा कि भारत मुख्यतः एक कृषि प्रधान देश है, देश विश्व में तभी स्थापित होगा जब कृषि शिक्षा को राष्ट्रीय महत्व दिया जाएगा।
अच्छा।
राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था योजना में प्राइमरी, सेकेंडरी तथा उच्चतर शिक्षा संस्थाओं में कृषि शिक्षा को महत्व देना होगा। ये रिकमेंडेशन थी उस कमेटी की।
बताइए।
तो ऐसा नहीं है, जो हमारे पास एडवांस टेक्निक्स हैं, जो डॉक्टर राठौर बता रहे हैं, जो बदलाव किए जा रहे हैं, बहुत ही ज़रूरी हैं।
जी।
हमें विदेशों से सीखना है, सीखें, लेकिन हमारा जो ज्ञान है ऑलरेडी उपलब्ध है, जो हमारे कई किसानों के द्वारा कई वर्षों से जानकारी दी जाती है।
हम्म। जी।
जैसे एक छोटा सा उदाहरण है, आज भी हम गांव में किसी से बात करते हैं तो कहते हैं ग्रेन स्टोरेज का अभी समय नहीं है क्योंकि अभी चंद्रमा का मूवमेंट अलग है।
हाँ, बिल्कुल। घा, घाघ और बडरी की कहावतें आज तक जो आज भी वैलिड है।
अगर हम तो मैंने घाघ और भड्डरी की आज भी है, अगर उनसे पूछा जाता क्यों ऐसी क्या बात नहीं, उसमें घुन लग जाएगा।
हम्म।
तो वो जो pest management along with the nature, जो प्रकृति के साथ कैसे कीट नियंत्रण करते हैं या अपने फसलों की देखभाल करते हैं, वो है उपलब्ध है, हमारे पाठ्यक्रमों में भी है वो, लेकिन उस चीज को थोड़ा सा बढ़ावा देने की बात है, थोड़ा सा जरूरत है थोड़ी बढ़ावा देने की, और हाईटेक में उसको रिसर्च में ले, ले जाया जा सकता है।
जी। बिल्कुल। जी। हाँ, और देश में जहां छियासी फीसदी छोटे और सीमांत किसान हैं, इस तरीके से कम लागत वाली अगर खेती होगी, और एक ये आंकड़ा ये भी है, डॉक्टर साहब भी उसको मानेंगे कि जो छोटे किसान हैं उनका अगर प्रति एकड़ उत्पादन देखें तो ज्यादा है, क्योंकि उनका प्रबंधन ज्यादा अच्छा होता, तो उनके हिसाब से हमें सोचना पड़ेगा, क्योंकि हाईटेक जो है वो उनके लिए वाकई में हाईटेक हो जाती है, उसकी भी जरूरत है।
जी जी। खेती होगी तो जी प्रबंधन अच्छा है जी। जी।
लेकिन ये जो आपने बताया ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जो हमारी परंपराएं और पारंपरिक ज्ञान था वो कितना महत्वपूर्ण है, और उसको समझे, सीधे नकारे नहीं।
जी।
जयवीर जी, थोड़ा सा समय है, आप गन्ने पे काम कर रहे हैं, कुछ नया आपने अपने क्षेत्र में किया, जैसे आपने अरबी भी एक ली है। मैं थोड़ा सा ये जानना चाह रहा था कि आप अपने यहाँ एक तैयारी करते हैं, आपने मार्केटिंग की ट्रेनिंग नहीं ली, पर किसान तो मार्केटिंग का मास्टर है, उसको तो पता है कि किस फसल की आगे मांग आएगी। क्यों ऐसा हुआ कि आपको अरबी लगा कि अब मैं इस बार ले लूं, और आपने किस तरीके से मार्केट रिसर्च की अपने स्तर पे उसके लिए?
सर ये हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा गन्ने की फसल होती है, इसमें पेमेंट की ज़्यादा समस्या है।
जी।
और पेमेंट जब ये तो लम अभी भी नहीं मिला सर, वो भी टुकड़ों में मिल रहा।
यूपी में अभी भी नहीं मिला ना पूरा पेमेंट आपको? हाँ,
ये लंबी अवधि की फसल है सर, और लंबी अवधि की फसल उसके बावजूद एक एक साल पेमेंट नहीं मिलता, तो दो दो साल खेत से इनकम दो साल बाद होगी और खर्चे कैसे चलें सर। गाँवों से पलायन हो रहा है, या तो शिक्षा के लिए पैसा नहीं मिल रहा, स्वास्थ्य के लिए पैसा नहीं मिल रहा। आप देखोगे दस या पंद्रह परसेंट घरों में हर वर्ष ताले लग जाते हैं। तो हमने सोचा कि कोई कम अवधि की फसल लगाई जाए सर, तो हमने ये अरबी की सोची है सर।
बिल्कुल सही बात जी।
और जैसा आई ए आर आई के द्वारा भी बहुत काम हुआ है सर, लेकिन हम ये सोच रहे हैं कि किसानों का दुख दर्द बढ़ता ही जा रहा सर।
हाँ
पाठ्यक्रम में इसका कैसे समावेश हो जो किसान खेती की तरफ रुझान बढ़े।
जी,
और ये हाँ ये हाँ सर,
जयवीर जी, आप किसान हैं, मैं आपसे इसलिए क्योंकि यादव जी ने एक बात कही कि हमारे परंपरागत तरीके जो होते हैं परंपराओं से, और किसान जो कुछ नया कर रहे हैं, जो उसमें उन्हें सफलता मिली है, इसको भी पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाए जाना जो है, आपको क्या लगता है किसान के तौर पर कितना आवश्यक है?
हाँ सर, अब इसकी वैज्ञानिक ये अपनी तरह से इसके बारे में जानकारी लें। वहीं जो भी किसान अलग तरीके से कुछ कर रहे हैं, अगर वो सफल है और अन्य किसान भी इसको अपना सकते हैं, लागत कम कर कर वो उत्पादन ज़्यादा ले रहे हैं और भूमि की उर्वरा शक्ति भी उससे बढ़ रही है, तो सर पाठ्यक्रम में ज़रूर शामिल करना चाहिए इसको।
जी, तो हमारे पास बहुत कम समय है।
मैं, मैं ये जो कोर्स की जो पाठ्यक्रम के बदलाव की बात कर रहा था, मेरे मैं आपको बताना चाहूँगा कि चार चीज़ें हैं, चार जिसको हम महत्वपूर्ण कहते हैं, चार टी है।
जी। जी जी
पहला ट्रेडिशनल, यानी कि हमारी प्रारंभ प्रारंभिक स्थिति क्या थी।
जी जी।
दूसरा है टेक्नोलॉजी, प्रौद्योगिकी क्या है। तीसरा हमारा टैलेंट है, यानी कि उसका कौशल बढ़ाना। चौथा हमारा ट्रेडिंग है, यानी कि उसको व्यापारिक बनाना।
हाँ, बहुत बड़ा।
हमने ये पाठ्यक्रम में इन चारों टी का समावेश किया। प्रथम वर्ष में हम उसको ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी बता रहे हैं, हम उसके जानकारी दे रहे हैं, जो कि सामान्य जानकारी वो दे रहे हैं।
जी।
तो जहां तक प्रारंभिक चीजें चीजें है वो सारी चीजें हम फर्स्ट ईयर में कर रहे हैं। दूसरे दूसरे वर्ष में हमने जो पाठ्यक्रम किया उसमें सारी प्रौद्योगिकी ली गई है, सारी टेक्नोलॉजी ली गई। और तीसरे साल में हमने उसका टैलेंट बढ़ाया जिससे कि वो विश्व स्तर में कम्पीट करे। और चौथे साल में हमने उसको ट्रेडिंग सिखाई है, व्यापारिक बनाना सिखाया कि ताकि वो खुद अपनी उद्यमिता शुरू करे। इस तरह का कोर्स सिलेबस बनाया। और मेरे को पूर्ण यकीन है कि ये जब सिलेबस तीन चार साल लग जाएगा और जब हमारे स्नातक बाहर आएंगे तब इसका इम्पैक्ट पूरा विजिबल होगा।
जी जी।
उप महानिदेशक जी की बातों को थोड़ा आगे बढ़ाते हुए बहुत अच्छा प्रयास है।
जी।
दूसरा यह है कि इनसे एक हमारा विनम्र निवेदन ये है कि आईसीआर में कृषि शिक्षा को देख रहे हैं, अगर जैसे कृषि शिक्षा पहले हुआ करती थी क्लास आठ में, फिर दस में, फिर बारह में, क्यों ना थोड़े स्टेट डिपार्टमेंट में स्टेट गवर्नमेंट्स को भी थोड़ा रिक्वेस्ट किया जाए आईसीआर की तरफ से कि कृषि शिक्षा को जैसे एक पहले तो स्ट्रीम के रूप में हुआ करता था, क्लास टेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों एग्रीकल्चर स्ट्रीम्स होती थी, अब वो कहीं ना कहीं डॉक्टर साहब रह गई है, उसको अगर थोड़ा बढ़ावा दिया जाए तो शायद आपको इतना प्रॉब्लम
जी। जी जी। इसमें बिल्कुल आईसीआर पहल कर सकता है।
नहीं, इस, इस इसमें मैं बताना
हाँ।
जी।
चाहूँगा कि इसी साल हमारे जब हमारा इस साल का बजट जब पास हुआ था तो उस समय हमारा जो सीसीए नोट था, कैबिनेट का नोट था, उसमें ये शर्त रखी गई थी कि आप अब ये जो उच्च शिक्षा की बात कर रहे हैं इसको आप कॉलेज इस कॉलेज
स्कूल लेवल
स्कूल स्कूल
से स्कूल में ले जाएं।
में स्कूल लेवल में
स्कूल में
और उसके लिए फिर हमने जो ministry of human resource development है उनसे भी संपर्क किया और फिर उन्होंने बताया कि साहब आप इसका कोर्स सिलेबस बनावें।
जाना पड़ेगा।
हमने कोर्स सिलेबस भी बना के दे दिया। और मेरे को निश्चय है और वह कि इसका स्कूल के स्तर पे भी शुरू हो जाएगी, इस साल नहीं तो हो सकता अगले साल तक
स्कूल के स्तर पे भी शुरू होगा।
कई
ये हो जाएगी।
अच्छा,
कई ऐसे स्टेट्स हैं, कई ऐसे राज्य हैं।
गुजरात ने इस पे काम करना शुरू किया बच्चों को।
उत्तर प्रदेश में खुद जो है, मैं बता दूँ आपको कि वहाँ पर कक्षा दस और बारहवीं में, आठ में तो था ही, कक्षा दस और बारहवीं में एग्रीकल्चर स्ट्रीम हुआ करता है। जैसे आर्ट साइज है, वो आर्ट साइड वैसे ही साइंस, वैसे ही एग्रीकल्चर।
हम्म, अच्छा, अभी भी है वो बचा
वो, वो अब है कि नहीं
अब नहीं, अब
हुआ है कि नहीं?
है, मैं तो उस सिस्टम से पास आउट हूँ।
नहीं, अब शायद अगले साल से ये शुरुआत हो जाएगी।
अब चलिए,
तो मैं तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा निदेशक महोदय, उपनिदेशक महोदय से कि ऐसी पद्धति तब इनको शायद स्नातक पढ़ाने में और आसानी हो जाएगी और उससे कृषि के लोग महत्व, लोग कृषि के महत्व को भी समझेंगे, लोग ये भी समझेंगे कि हाँ हम किस, कौन सा खाना हमें क्या उत्पादन कैसे करना, एक जो प्रकृति और कृषि का जो एक समावेश है वो पूरा समझ में आएगा।
और आसानी होगी और हमें लोगों की रुचि भी पता लग जाएगी बच्चों की। जी जी, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। और डॉक्टर साहब बिल्कुल उम्मीद करते हैं कि स्कूल से ही ये पढ़ाई शुरू हो जाएगी और वाकई में जैसे डॉक्टर यादव ने कहा कि प्रकृति से जुड़ना जो है वो बच्चों को समझ आएगा, उसकी अहमियत समझ आएगी। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
आज जो हमारी चर्चा थी वो जरूर कृषि शिक्षा पे थी, लेकिन प्रकृति की बात भी हो गई। असल में बगैर प्रकृति के क्या कृषि, और उसमें भी अगर पशुपालन जोड़ा जाए जो कि आज अलग हो गया है, ये चीजें बदलने की जरूरत है। यहाँ पर कुछ बातें बहुत अच्छी थी कि स्कूल के स्तर पे फिर से कृषि पढ़ाई जाएगी। ये बच्चों को इसमें ये घबराने की बात नहीं है कि एक और कोर्स हो गया, ये एक ऐसा कोर्स है जो हम सबको पढ़ना बड़ा जरूरी है। हमें पता तो रहे ये जो फल सब्जी हम खा रहे हैं, ये जो दाल है, ये रोटी है, ये तैयार कैसे होती है, आती कहाँ से, और सबसे बड़ी बात प्रकृति से जुड़ के खेती, इसको समझना होगा। हम वैज्ञानिक बात करते हैं, लेकिन वैज्ञानिक में जब प्रकृति से अलग आप जाएँगे तो वो अपने आप ही अवैज्ञानिक हो जाता है, क्योंकि उससे आपके जीवन, आपके अस्तित्व पे संकट जो है वो आता है। जैसा आज के समय बहुत सी स्थिति जो है वो ऐसी ही होती जा रही है। उत्पादन जो है या तो उतना ही रुक गया है या कम हो रहा है। एक अच्छा आंकड़ा है कि बागवानी फसलें जो हैं वो बढ़ी हैं, लेकिन बहुत से ऐसे राज्य जैसे पंजाब, हरियाणा, जहाँ हरित क्रांति जो है पूरे शबाब पे रही है और बहुत उत्पादन होता था, और ज्यादातर क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ या तो उत्पादन उतने पे ही रुक गया है या नीचे जा रहा है। डार्क जोन के बहुत से जो एरिया जहाँ पानी बहुत कम हो गया है, वो भी पंजाब में आपको देखने को मिलेंगे। ये स्थिति जो है ये आधुनिक कृषि शिक्षा पद्धति से हो सकता है जरूर मिली हो, लेकिन उसमें बदलाव हो रहा है, ये बड़ी बात है। और इस बदलाव का हम सब स्वागत करते हैं और उम्मीद करते हैं अगले चार साल बाद जो बच्चे पढ़ के निकलेंगे और स्कूल में भी कृषि जो शिक्षा है वो जुड़ेगी, उससे एक बड़ा बदलाव हमें पूरे समाज और देश में देखने को मिलेगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।